हेलो दोस्तों, welcome back. कैसे हैं आप सब? रोज़ की तरह आज भी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही काम की वीडियो। इसे देखने के बाद आपके घर के फालतू खर्चे तो बचेंगे ही, साथ ही साथ जो चीज़ें बेकार हो चुकी हैं उनका भी आप बहुत ही बढ़िया तरीके से फिर से यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी के वीडियो देखना शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए वीडियो देखना शुरू करते हैं। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं हम फ्रिज की तरफ। दोस्तों ऐसा तो सबके साथ होता है कि फ्रीजर के अंदर बहुत ज़्यादा बर्फ़ जम जाती है। धीरे धीरे करके इसमें मोटी परत जमती जाती है और फिर बर्फ़ के पहाड़ बनने लग जाते हैं। सब लोग इस चीज़ से ना परेशान हो जाते हैं और समझ नहीं आता कि इसको कैसे ठीक करें, क्योंकि जब बहुत ज़्यादा बर्फ़ जम जाती है ना तो इसका ढक्कन भी इस पर चिपक जाता है और कई बार तो ढक्कन भी टूट जाता है। कई लोग इसे निकालने के लिए किसी चाकू का यूज़ करते हैं, किसी प्लास पेचकस का यूज़ करते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए। अच्छा, मेन तो यही होगा कि आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि बर्फ़ इतनी जमे ही ना कि आपको बाद में परेशानी हो। तो उसके लिए आप क्या करिएगा, सबसे पहला ट्रिक तो ये है कि आप हाथों में थोड़ा सा नमक ले लीजिए और नमक को पूरे फ्रीजर में अच्छे से फैला दीजिए। बहुत ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा आधी चम्मच छोटी चम्मच से ले लीजिए और उसको पूरे फ्रीज़र में फैला दीजिए। ऐसा करने से बर्फ़ की बहुत मोटी मोटी लेयर नहीं जमेंगी, बहुत हल्की हल्की बर्फ़ जमेगी, ज़्यादा नहीं। जैसा कि आपको मेरे फ्रीजर में दिख रहा होगा, इसमें हल्की हल्की लेयर जमी है लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं। और हर दो दिन के अंदर इसके बटन को प्रेस कर दे ताकि इसमें बहुत ज़्यादा बर्फ़ ना जमे। तो अब चलते हैं अलमारी की तरफ। अलमारी की जो ये चाबियाँ होती हैं ना, ये एक साथ होती हैं इस चाबी के गुच्छे में। और इसमें ना कई बार ये होता है कि हमें ना अक्सर पता नहीं चल पाता कि अलमारी की एक्चुअल में चाबी कौन सी है और हमें हर चाबी ट्राई करनी पड़ती है क्योंकि इसमें बहुत सारी चाबियाँ मिक्स होती हैं और हमें देखना पड़ता है कि इसकी चाबी कौन सी है। और जब वो लग जाती है तो उसके बाद हम उसको अलमारी को खोलने के बाद फिर से चाबी को ऐसे ही छोड़ देते हैं, जिससे कि वो चाबी फिर से खो जाती है। तो हमेशा की इस झंझट को एक ही बार में ख़त्म कर देते हैं। आप क्या कीजिए, एक बार उस चाबी को ट्राई करके देख लीजिए कौन सी चाबी इस पर लगती है। उसके बाद निशानी के तौर पे इस पर कोई भी नेल पेंट आपके पास है, पेन है, मार्कर है, कोई भी ऐसी चीज़ जो एक बार लग जाए तो आसानी से ना छूटे, उसे लगा लीजिए। उसके लिए ये नेल पेंट बिल्कुल सही रहेगा क्योंकि नेल पेंट एक बार लगा दिया तो बहुत आसानी से नहीं छूटता है, कहीं भी लगा दीजिए, काफ़ी टाइम तक ऐसे ही रहेगा। उसके बाद इसको सूखने दीजिए, चाबी को ऐसे लगा के रख लीजिए, उसके बाद ये बिल्कुल भी नहीं खोने वाली है। अगली ट्रिक हमारी वेस्ट पड़ी हुई ब्रेड को लेकर है। ब्रेड्स तो वैसे सबके घर में आती है, लेकिन इन ब्रेड की जो एक्सपायरी डेट होती है वो सिर्फ तीन से चार दिन की होती है। उसके बाद ये ब्रेड बेकार हो जाती हैं। बहुत से लोग इसको उसके बाद भी यूज़ करते हैं, लेकिन उसके बाद यूज़ नहीं करना चाहिए। इसकी जो एक्सपायरी डेट है उसके बाद इसको बिल्कुल भी यूज़ ना करें। लेकिन अगर आपके पास ऐसी ब्रेड है जो कि बेकार हो गई है, उसकी एक्सपायरी डेट निकल चुकी है और उसको यूज़ नहीं करना, फेंकने वाले हैं, तो रुक जाइए। आप इन बेकार पड़ी ब्रेड को फेंकने की जगह स्टोर करके रखिए, ये आपके बहुत काम आएंगी। आप क्या कीजिए, एक कटोरी में ले लीजिए बेकिंग सोडा, जो मीठा सोडा भी जिसको हम लोग कहते हैं, ये भी नॉर्मली सबके घर में अधिकतर मिल ही जाता है। एक कटोरी में आधे चम्मच बेकिंग सोडा डाल दीजिए और इसमें एक चम्मच पानी डाल दीजिए। जैसे ही इसमें बबल्स उठेंगे इनको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और जो ब्रेड हमने ली है जो बेकार हो चुकी है उसके ऊपर इसे ऐसे डाल देंगे।
अच्छे से लगा लीजिए। जब ब्रेड पूरी तरीके से ऐसे गीली हो जाएगी उसके बाद आपको इसको यूज़ कैसे करना है वो भी देख लीजिए। तो चलिए हमने इसको अच्छे से अप्लाई कर लिया है, अब चलते हैं हमारे फ्रिज की तरफ। दोस्तों बहुत बार ऐसा होता है कि फ्रिज में से कई बार बहुत बुरी बैड स्मेल आने लगती है। कई बार हम आधा कटा प्याज, लहसुन, कोई सब्जी या कोई बनी हुई सब्जी रख देते हैं जिसकी वजह से उसकी पूरी स्मेल हमारे फ्रिज में फैल जाती है और जब जब हम फ्रिज ओपन करते हैं तो वो बुरी स्मेल बाहर आती है और बहुत ही बेकार लगती है। तो अगर आपके फ्रिज में भी ऐसी किसी तरीके की स्मेल आती है किसी भी चीज़ की, तो आप क्या कीजिए, जो वेस्ट पड़ी हुई ब्रेड है उस पर आप बेकिंग सोडा डाल लीजिए पानी में गीला करके। उसके बाद उस प्लेट या बर्तन को फ्रिज के अंदर रख दीजिए। उसके बाद आप देखेंगे जितनी भी आपकी पूरी फ्रिज की जो बैड स्मेल है वो ये ब्रेड ऑब्जर्व कर लेगा। अच्छा, उसके अलावा अगर आपके पास वेस्ट ब्रेड नहीं है, ब्रेड आपके पास है ही नहीं, तो आप क्या करेंगे, न्यूज़पेपर को गीला कर लीजिए, ऐसे बॉल टाइप बना लीजिए और इसको अच्छे से गीला कर लीजिए और इसे आप फ्रिज में कहीं भी रख दीजिए, चाहे तो बीच में रखिए, सेंटर में, या फिर कहीं साइड में रख दीजिए, जहाँ भी आपको स्पेस लगे वहाँ रख दीजिए। न्यूज़पेपर भी सारी स्मेल को ऑब्जर्व करने का ही काम करता है। अगर आपके पास ब्रेड नहीं है तो, अगर बेकार पड़ी ब्रेड है तो यूज़ कर सकते हैं। अगली ट्रिक कपड़ों को लेकर है। कपड़ों में आपने देखा होगा अलमारी में जब कभी भी हम कपड़े रखते हैं ना, तो जो सबसे नीचे वाले कपड़े होते हैं कई बार ना उनमें सीलन जैसी आ जाती है और फंगस लग जाती है, और एक बार अगर किसी कपड़े में लग जाए तो वो सारे कपड़ों को ख़राब कर देती है और बहुत बुरी उसमें से स्मेल भी आने लगती है। अगर आपके साथ भी ऐसा होता है, अलमारी में आपके बार बार कपड़ों पे फंगस लग जाती है, सीलन हो जाती है, और ख़ासतौर पे आजकल तो सर्दियों के दिन हैं तो जल्दी से कपड़े सूखते भी नहीं हैं, हल्के फुल्के उसमें नमी रह जाती है और हम ऐसे ही फोल्ड करके रख देते हैं। तो आपके पास जो माचिस है उनकी आप कुछ स्टिक्स ले लीजिए, कुछ तिल्लियाँ हम ले लेंगे और जिन कपड़ों पे हमको लगता है कि सीलन इसमें आ सकती है, रह गई है और फंगस लग सकती है, ख़ासतौर पे जो अलमारी में सबसे नीचे की तरफ रखे जाते हैं उनके अंदर अक्सर ऐसा होता है। तो अलमारी में आप जब कभी भी कपड़े रखे रखते हैं ना, तो आप कोई भी कपड़ा बिछा लीजिए, कोई भी न्यूज़पेपर बिछा लीजिए, उसके बाद ही कपड़ों को रखा करिए, तो इससे ना आपके कपड़ों में सीलन नहीं आएगी। और उसके अलावा आप ये ट्रिक भी यूज़ कर सकते हैं कि माचिस की स्टिक्स को उन कपड़ों में रख दीजिए जो सबसे नीचे की तरफ रखे जाते हैं, तो आपके कपड़ों में कभी भी फंगस नहीं लगेगी, क्योंकि इसमें ना बहुत स्ट्रॉन्ग स्मेल होती है इन तिल्लियों की जो इनमें मसाला लगा होता है, वो हमें नहीं लगती है, लेकिन जो फंगस उसमें लग जाती है ना उसके लिए बहुत अच्छी होती है। तो कोई कीड़ा नहीं लगता और कोई भी फंगस इस पर नहीं लगता। तो इस ट्रिक को आप ज़रूर यूज़ कीजिएगा, चाहे आपके ऊनी कपड़े हो सकते हैं या नॉर्मल कपड़े, कोई भी कपड़े आप ले सकते हैं, उन पर यूज़ कर सकते हैं। अगली ट्रिक मेरी किताबों को लेकर है। बच्चे हों या बड़े, सभी को किताबें पढ़ने का अक्सर शौक़ होता है। बच्चे ख़ासतौर पे जब पढ़ाई करते हैं और फिर जब वो बंद कर देते हैं अपनी बुक को, तो वो भूल जाते हैं कि हम कहाँ तक पढ़ा हमने था और अब हमें कितना आगे तक पढ़ना है। तो आप क्या कर सकते हैं, उनकी इस चीज़ को, प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक बहुत अच्छी ट्रिक मैं आपको बताने वाली हूँ। अगर बड़े भी हैं उनको भी कहानियाँ पढ़ने का शौक़ होता है कई लोगों को, तो वो भी ऐसे क्या करते हैं, जहाँ तक उन्हें पढ़ लिया होता है उस उसके बाद पेज को फ़ोल्ड कर देते हैं और रख देते हैं बुक को बंद करके। लेकिन ऐसा करने से वो पेज जब फ़ोल्ड हो जाता है ना और अब बुक ओपन करते हैं तो पूरा पेज मुड़ जाता है और वो दिखने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता और वो हमेशा ऐसे ही फिर मुड़ा ही रहता है। तो मेरे पास ये बेकार पड़ा एनवलप था, जैसे हमारे पास होता है ना शादी ब्याह में एनवलप हम देते हैं किसी को या हमारे पास आ जाते हैं, तो ये बेकार पड़ा हुआ एनवलप था, ऐसे ही रखा हुआ था, तो मैंने सोचा चलो इसका यूज़ करते हैं। या कोई भी आपके पास ऐसा कोई लिफाफा हो उसके कॉर्नर्स को आप कट कर लीजिए। तो मैंने इसके दोनों कॉर्नर को कट कर लिया है, अगर एक खो भी जाए तो दूसरे का तो यूज़ कर सकती हूँ। तो हम क्या करेंगे, इसको ओपन कर लेते हैं और इन कॉर्नर्स का इस बुक में यूज़ करेंगे। ख़ासतौर पे आप बच्चों की बुक्स में भी इसको यूज़ कर सकते हैं और कहीं खोएगा भी नहीं क्योंकि ये एक ही बार में अच्छे से फिक्स हो जाता है। तो जहाँ तक भी आप पढ़ लेते हैं, बच्चे पढ़ाई कर लेते हैं, वहाँ पर इस कॉर्नर में इसको लगा दीजिए। एक तो ये अच्छे से दिखता भी रहेगा और दिखने में भी खूबसूरत लगता है। मतलब आपको कोई भी पिन, स्टेपलर, कुछ भी ऐसा कुछ लगाने की ज़रूरत नहीं है जिससे कि आपको ध्यान रहे। कई लोग बताते हैं ना कि हेयर पिन लगा लो, कई लोग बताते हैं कोई सेफ्टी पिन लगा लो, तो उसको करने की ज़रूरत नहीं है। ये दिखने में भी खूबसूरत लगता है और आपको याद भी दिलाता रहेगा कि आपने कहाँ तक पढ़ा था। और ख़ास तौर पे बच्चों के लिए तो बहुत अच्छा है क्योंकि बच्चे छोटे होते हैं, अक्सर वो भूल जाते हैं कि उन्होंने कहाँ तक पढ़ा होगा। तो आप इस चीज़ को लगाकर उनकी इस प्रॉब्लम को हमेशा के लिए ख़त्म कर सकते हैं। तो दोनों तरफ से लगा दीजिए ताकि अगर एक खो भी जाए बाई चांस तो फिर आप दूसरे से काम चला सकते हैं। तो आई होप कि आपको ये ट्रिक भी पसंद आई होगी और आप इसका भी यूज़ करेंगे। तो दोस्तों ये कुछ ऐसे ट्रिक्स थी जिनका इस्तेमाल करके आपके डेली काम काफ़ी हद तक आसान हो जाएंगे और बेकार पड़ी चीज़ों का भी आप यूज़ कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि ये सारी टिप्स आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। कल मिलेंगे फिर से नई वीडियो के साथ। Bye bye.